सब्सक्राइब अवर चैनल फॉर डेली टेक्नोलोजी एंड स्मार्टफोन विडियोज नमस्कार दोस्तों में हुँ प्राचीत और आप सबका स्वागत है यूट्यूब के एक फ्रेश एपिसोड में और वन प्लस 5D के लिए एक नया OTA अप्डेट रॉलाओट हुआ है जोक लोगों को पुराना वाला 9.0 का अप्डेट नहीं मिला है उन लोगों को 9.0.1 डिरेक्ली मिल जाएगा और वो इंस्टॉल कर सकते है और जिनको अल्रेडी मिला है 9.0 का अप्डेट और जिन्नोंने किया है उन लोगों को यह OTA अप्डेट करके मिलेगा complete file मिलेगी या incremental update मि लेगा 9.0.1 हलाकि फिलाल तो VPN से तो नहीं मिल रहा है लेकिन आपको में डाउनलोड फाइल का एक लिंक दे रहा हूँ वहां से आप फाइल को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो या फिर एक तीन-चार दिन वेट कर सकते हो तिन-चार दिनों में इंडिया में यह अप फाइटी का फोन और यह है चेंज लॉग 9.0.1 अपडेट फॉर वन प्लस फाइटी और देख सकते हो कुछ बग फिक्स किये हैं जैसे कि इंप्रू स्टैबलेटी फॉर वाइ-फाइ कनेक्शन ऑप्टिमाइज एस रजी डिस्पले मोड ऑप्टिमाइज रेइंग मोड फि सिस्टीम अपडेट में यह अपडेट नहीं आ रहा था जैसे कि आप देख सकते हो तो यह एक आप आता है गुगल प्ले स्टोर में आपको मिलेगा यह एक आप ओपन करने के बाद आपको यह 9.0.1 का फाइल इदर मिल जाएगा जैसे कि आप देख सकते हो यह पूरा फाइ करने के बाद इस फाइल को इंटर्ण स्टोरेज में रट दिया फाइल में जाके इस फाइल को मिल रख दिया और फिर हम लोग जाते है सेटिंग में बाद सिस्टीम में ओप्डेट लोकल अपड़ेड और आज के तारिक के फाइल है 1 1 2019 यिसको सेलेक करेंगे और करने के लिए और आपको दिखा देता हूँ वर्जन और क्या क्या चेंजे से वह तो अपडेट कंप्लिट हो गया फोन भी रिस्टाट हो गया और आप देख सकते हो यह जो ऑक्सिजन का वर्जन है यह 9.0.1 का और एंड्रोइड वर्जन 9 है डिसेंबर का सेक्रूडी पैच है और अगर चेंज लॉक की बात करते हैं तो इंप्रूव स्टैबिलिटी और वाइफाइ कनेक्शन ओप्टिमाइज SRGB मोड और एंड आप्टिमाइज रिडिंग मोड तो यह दोनों ही मोड हमको डिस्प्ले सेक्शन में मिलेंगे तो हम लोग चलते हैं डिस्प्ले सेक्शन म और रिडिंग मोड में ऑप्टिमाइजेशन सीधर किये हैं अगें अगर आप स्क्रीन कैलिब्रेशन में जाओगे तो SRGB मोड इदर आता है इसने भी कुछ ऑप्टिमाइजेशन किये हुए है लेकिन मैं डिफॉल्ट मोड पर ही रखता हूँ क्योंकि वो मुझे ज्यादा पर करने को मिलेगा और फिक्स रैंडम इश्यूस वाइल स्क्रीन कास्टिंग तो अगर आप आप अंड्रोड टीवी के साथ स्क्रीन कास्ट कर रहे हो तो आपको यह कास्ट आप्शन इस स्क्रीन कास्टिंग कर सकते हो और इसमें कुछ रैंडम रिबू companion के इशूस को फिक मैं recommend करूंगा कि installation के बाद recovery mode में जाके cash को जरूर clear करना ताकि जो भी कुछ issues रहेंगे वो fix हो जाएंगे तो दोस्तों आज की विडियों बस इतना ही अगर वीडियो चले के तो लाइक को subscribe भी जरूर करना तो मिलते हैं अगले वीडियो में till then thank you very much and see you soon